हेलो स्टुदेंट्स, आज हम कॉमन नावन और प्रोपर नावन की एक्सराइज बुक में स्टड़ी करेंगे सो हमारा है कॉमन नावन और प्रोपर नावन की एक्सराइज पेज नमबर सेवन में क्या है एडिंग? अंडर्लाइन दा कॉमन नावन इन फॉलोइं सेंटेंट्स, जैसा के मैंने आपको लास्टाइम एक्सराइन किया था के हमारा कॉमन नावन एक भी हो सकता है एक्सराइज ज्यादा भी हो सकते है तो यह अमारा कोमन नावन का था होगा? camel and road okay now second Raymond rides his bicycle in the park तो यह हमारा common noun क्या है bicycle and park bicycle is common noun and park is also common noun okay now next and aeroplane lands at the airport aeroplane lands at the airport तो क्या आएगा aeroplane and airport okay students आपको बाकी के जो भी examples दिये जो भी exercise दिये वो आपको खुद से solve करना है अगर आपको नहीं आ रहा है तो हम आपको घर पे answer sheet भी provide करने वाले तो आप उसमें से भी easily work out कर सकते हैं आपकी थेंगे तो हम उसकी एक्सेजाइस करेंगे so first हमें picture की साथ क्या sentence दिये है a dash of keys यहाँ पे आपको options दे रखे मैं save option पे number put out करूंगी आपको उसे blank में fill करना है गर पे okay a dash of keys जैसा मैंने आपको example बताया था dash of keys मतला bunch of keys तो हमारा bunch का है bunch of keys now second a dash of cows cows मतलब herd of cows जो बहुत ही सारी cows एक साथ गूमती है उसे हम क्या कहते है herd of cows a dash of cards cards का क्या होता है pack होता है एक पूरा जो packet में होता है तो pack of cards now next a dash of bees bees का क्या होगा swarm of bees okay students a dash of lion lion का क्या होगा pride of lion a dash of flowers flowers का हम लोग क्या बानके लेकी जाते है बुके जो हम किसी के बाड़े पर या ओकी शिंस पर हम उसको गिफ्ट करते हैं उसे क्या बोलते हैं बुके आप बुके लेको क्यी अइके जाल खरेफिए अब अब अवर नेक्स नंबाट केवा हम रहरी जाल को और पर चुखरें के लोगा की आई Aurora पिर आप उसपे options भी लिख सकते हो जैसे कि first है a crew a crew of sailors तो यहाँ पर मैसिव answer लिख रिख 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 करना है हमारा option के see a pack of wolves वुल्फ का बहुत सारे पैक होते हैं मिन्स कि बहुत सारे वुल्फ वहाँ पे साथ में इक्खट आए और गैगल और गैगल और गीज उसका option है option d now a bunch of what bunch of flower so bunch of flowers a fleet fleet of ships a glass a glass of students a class of students तो हमारा students का यहाँ पर class में कान बेट थे students हमें बेट थे means students बेट थे okay i hope आपको यह exercise understand होगी thank you now our next exercise is question number f circle the collective nouns in the following sentence so our first question is last night ankit's dog gave birth to a litter of puppies मतला बहुत सारे puppies को उसने born क्या birth दिया तो हमारा litter क्या होगा collective noun हमें क्लेक्टिव नाउन पर क्या करना है circle करना है a herd of buffaloes came into our garden and ate up all the plants जैसा कि मैंने बोला था क्या आपको collective noun उसके साथ मिल जाएगा जैसे कि herd of buffaloes the buffaloes के herd of buffaloes came into our garden एक सारी बफेलोस गाडन में आ गई है mansi was chased by a swamp of bees mansi को कौन परेशन कर रहा है swarm of bees means bees का एक पूरा crowd आके उसे परेशन कर रहा है तो उसे हम क्या कहेंगे swarm इसी तरह आपको बाकी के example भी कुछ से solve करने और अगर आपको नहीं आ रहे तो आपको work sheet भी यहां से provide की जाएगी उससे आप easily work out कर सकते है thank you